ऐसे क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और मैं बोलूँगा बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है। मैं ऐसे वे में बता दूंगा आपको कि आप कभी भूलोगे नहीं इस क्वेश्चन को। मैं आपको बेटा बताता हूँ कि भूलोगे नहीं, अगर ये क्वेश्चन कर लिए कभी नहीं भूलोगे। एक बार ट्राई कर लो खुद से आप इस क्वेश्चन को। प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है, ठीक है। ssc के एग्जाम्स में यूजुअली आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ये भी किसी पेपर का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे एक vendor है जो कि कुछ lemon खरीदता है, ठीक है, कुछ lemon खरीदता है। इसको ऑरेंज किया जाएगा, ठीक है, lemon को ऑरेंज कर देते हैं। ऑरेंज खरीदता है, lemon खरीदता है, वैसे पीला रंग का होता है ना, तो यहाँ पे lemon खरीदता है, ग्यारह lemon खरीदता है वो और दस रुपए में खरीदता है। तो यहाँ पे पर lemon का दाम निकालना हमें। अच्छा, पर lemon क्यों निकालना है हमें दाम, पर lemon ही हम दाम क्यों निकालें, अब समझो क्यों निकालें यहाँ पे, ठीक है। पर lemon कैसे निकलेगा वो भी समझ लो, पहले कैसे निकलेगा वो देखो। मान लो आपके पॉकेट में सौ रुपया है, ठीक है, आपने दस रुपया एक lemon का दाम है, यानी कि एक lemon का दाम अगर दस रुपया है तो दस lemon आप खरीद रहे हो, ठीक है। सिमिलरली ग्यारह हमने lemon खरीदना है और दस रुपए है हमारे पास, यानी कि हर lemon का दाम निकल जाएगा, यानी कि हमने हर lemon कितने रुपए का खरीदा है ये निकल जाएगा, ठीक है। सिमिलरली हर एक का सेलिंग प्राइस भी निकल जाएगा। और क्यों निकल रहा है मैं बताऊंगा कि मैं हर lemon का ही क्यों निकाल रहा हूँ। यहाँ पे अगर क्वेश्चन में देखो तो ग्यारह lemon खरीद रहे हैं और चार को बेच रहे हैं, ठीक है। तो आखिर मैं ग्यारह खरीद रहा हूँ तो चार को कैसे सॉल्व करूंगा, मैं हर का क्यों निकाल रहा हूँ, ठीक है, एक lemon का दाम क्यों निकाल रहा हूँ यहाँ पे, और वैसे निकालूंगा एक lemon का तो आंसर कैसे आ जाएगा। ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे सिमिलरली पांच रुपए है और चार पीस खरीद रहे हैं, यानी कि हर lemon का सेलिंग प्राइस निकल जाएगा। अच्छा, अब आंसर आपको ये मिलेगा कि एक lemon का मैंने क्यों निकाला। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि आपने एक कोई lemon खरीदा, ठीक है, उसको आपने दस प्रतिशत प्रॉफिट पे बेचा, यानी कि ग्यारह रुपए पे बेचा, ठीक है। आपका कितना प्रॉफिट हुआ रहा है यहाँ पे, दस प्रतिशत। ऐसे ऐसे अगर आप दस lemon खरीदते हो तो आपके कितने रुपए पड़ेंगे, सौ रुपए को पड़ेंगे। अगर ऐसे ऐसे आप दस lemon बेच रहे हो, ठीक है, दस lemon खरीदे दस lemon बेचे, तो यहाँ पे जब दस lemon बेचोगे तो आपके पॉकेट में कितना आएगा, आपका खर्चा हुआ सौ रुपया, आपके पॉकेट में आया एक सौ दस रुपया। यहाँ भी देखो तो दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो यहाँ पे हमें ये नहीं मतलब होता है कि हम कितना lemon बेच रहे हैं, आप समझ पा रहे हो। हम जितना भी lemon बेच रहे हैं, हर lemon पे अगर दस परसेंट प्रॉफिट है, चाहे हम एक करोड़ lemon क्यों ना बेचें, हमें हमें दस प्रतिशत का ही यहाँ पे लाभ होगा, ठीक है। तो सिमिलरली हम इसीलिए यहाँ पे एक lemon का कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस निकालते हैं। अगर एक lemon पे हम प्रॉफिट निकाल लें, परसेंट निकाल लें, तो हम पूरा ट्रांजेक्शन में उतना ही परसेंट का प्रॉफिट होगा, ये ज्ञात कर सकते हैं, जान सकते हैं। यहाँ पे अब देखो तो सेलिंग प्राइस ज़्यादा है या कॉस्ट प्राइस, क्योंकि अगर सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा तो हमारा प्रॉफिट होगा। अगर यहाँ पे सेलिंग प्राइस देखें तो फोर से, ये देखो फोर से एक से ज़्यादा बार में कटेगा और ये इलेवन से दस से कम बार में, यानी कि सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, हमारा प्रॉफिट हो रहा है। ये दोनों ऑप्शन तो ऐसे ही हट जाएंगे। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो क्या होगा, प्रॉफिट कितना रुपए का हो रहा है पहले वो निकालेंगे एक lemon पे। तो कैसे निकालेंगे, सेल जितना में किए हैं और माइनस करेंगे जितना में हमने खरीदा था, सॉरी तो जितना में खरीदा था। तो यहाँ पे प्रॉफिट ये चीज, ये पार्ट क्या निकल गया आपका प्रॉफिट, हर lemon पे प्रॉफिट निकल गया। लेकिन हमें क्या निकालना है, प्रॉफिट परसेंट। हर lemon पे हमारा प्रॉफिट ये पार्ट निकल गया। इस पे इस पे हमने कितना, हर lemon का कितना प्राइस पे खरीदा था, टेन बाई इलेवन प्राइस पे खरीदा था। हर lemon पे हमें इतना प्रॉफिट हो रहा है, हर lemon को हमने इतना प्राइस पे खरीदेगा। इंटू अगर आप हंड्रेड से कर दो तो हमारा प्रॉफिट परसेंट निकल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट परसेंट करते हैं। अब इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो मैं यहाँ पे कलर चेंज करके सॉल्व करता हूँ, चौवालीस हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह पाँच पचपन और माइनस चालीस, ठीक है। और आप इंटू इसको इलेवन बाई टेन कर सकते हो और इंटू हंड्रेड भी कर सकते हो। यहाँ से ये टेन बार में कट जाएगा, ये चार बार में कट जाएगा, ऊपर बचेगा पंद्रह। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है, तो पंद्रह डिवाइडेड बाई चार इंटू टेन कर सकते हैं हम इसको। यहाँ पे आप देखो दो बार में और ये पांच बार में, सही है। तो पचहत्तर डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा आपका आंसर। आंसर कैसे हो जाएगा आपका, this will be the correct answer. आधा क्या होता है, पचहत्तर का आधा, ठीक है, पैंतीस दूना सत्तर होता है, तो डेफिनेटली पैंतीस से ज़्यादा होगा। आप अप्रोक्सीमेशन भी लगाओ तो एक सेकंड आपको लगेगा, एग्जैक्ट वैल्यू ना भी निकालो तो सॉल्व करने में, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन जो आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे, मुझे उम्मीद है इस क्वेश्चन के बाद आप नहीं भूलोगे। तो अगर अच्छा लगा हो तो हमेशा की तरह आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। देखते हैं और सारे क्वेश्चंस।